ऐसी चीज़ें जो अक्सर हम बाहर से ऑर्डर करते हैं, लेकिन अगर वो घर पे बन जाए तो कितना अच्छा है ना। आज हम Kaveer's Kitchen में बनाने जा रहे हैं पनीर टिक्का, बहुत ही स्वादिष्ट और बनाने में उतना ही आसान। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसे हम घर पे कैसे बना सकते हैं। इसके लिए हम लेंगे तीन चौथाई कप दही। दही को मैंने छन्नी पे रख लिया था थोड़ी देर के लिए ताकि उसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए, क्योंकि जितना गाढ़ा दही होगा उतना ही अच्छा ये पनीर को कवर करेगा। तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो ये मैं ताज़ा वाला डाल रही हूँ, आप चाहें तो रेडीमेड पैकेट वाला भी डाल सकते हैं। इसमें डाल लीजिए आप काला नमक, ये है जीरा पाउडर और ये गरम मसाला। गरम मसाला थोड़ा सा कम ही डालेंगे। फिर डालेंगे लाल मिर्च पाउडर स्वाद अनुसार और आधे चम्मच से थोड़ा सा कम काली मिर्च पाउडर, चाट मसाला आधा चम्मच और ये है एक चम्मच कसूरी मेथी जिसे हम हथेली से रगड़ कर डालेंगे ताकि अच्छा फ्लेवर आ जाए। इसके बाद इसमें नमक डाल लीजिए। नमक आप उतना ही डालिएगा क्योंकि बहुत ही कम, क्योंकि हम जो चाट मसाला डाले हैं और काला नमक तो उसमें वो तो नमक ही है, तो इसलिए थोड़ा सोच समझ के डालिएगा। फिर एक चम्मच बेसन डालें और एक चम्मच सरसों का तेल डाल रहे हैं। इसे डायरेक्ट नहीं डालना, इसे पहले अच्छा धुआँ छोड़ने तक गर्म कर लीजिए, उसके बाद इसे ऐड कर दीजिए। इसके बाद हम इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं थोड़ा सा इसमें कश्मीरी लाल मिर्च और ऐड कर रही हूँ सिर्फ कलर के लिए। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मैं इसे माइक्रोवेव में बना रही हूँ, उसमें मैं चारकोल फ्लेवर है माइक्रोवेव में, तो अक्सर मैं यूज़ नहीं करूँगी ये, लेकिन आपको सिर्फ दिखाने के लिए कि चारकोल फ्लेवर कैसे लाना है। इसके लिए आप कोयला गरम करके कटोरी में रखिए, उसमें घी डाल के ढक कर रख दीजिए 20 से 30 मिनट तक। इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ जाएगा कोयले का। आप घी इसी में ऐड कर लीजिए, बाकी आप कोयले को अलग कर दीजिए। फिर इसमें डालिए आप क्यूब्स पनीर के। पनीर के क्यूब्स को एक साइज़ में कर लीजिएगा, थोड़ी मोटे ही रहने देंगे। अब ऐड कर लीजिए इसमें सब्जियां, तो शिमला मिर्च और प्याज ये डालना है हमको। तो इक्वल साइज़ में इन्हें काट लीजिए और अच्छे से मिक्स कीजिए। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट नहीं, जल्दी जल्दी नहीं करना है मिक्स, नहीं तो पनीर टूट जाएगा। तो इसे बहुत ही सॉफ्ट हाथों से मिक्स कीजिए, लेकिन ऐसा मिक्स करना है कि ये सभी मसाले जो हैं उनसे सब्जियां और पनीर कवर हो जाए। इसके बाद इसे ढक कर रखेंगे हम आधे घंटे से एक घंटे के लिए। आप चाहें तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। फिर हम माइक्रोवेव को प्री हीट करेंगे कन्वेक्शन मोड पे 230 डिग्री सेल्सियस पे लगभग 8 से 10 मिनट के लिए प्री हीट होने देंगे। जब तक ये प्री हीट हो रहा है हम इसे अरेंज कर लेते हैं। तो इसमें मैं थोड़ा सा आलू मिक्स कर रही हूँ। आलू क्या करेगा, वो पनीर को बाइंड करके रखेगा। तो इसे हम कॉर्नर कॉर्नर पे लगाएंगे साइड में। तो इसे हमने थोड़ा सा मसाले से भी कवर कर लिया क्योंकि आलू भी पकेगा तो उसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो हमने आलू को साइड में लगा लिया है। फिर लगाया है शिमला मिर्च, प्याज और पनीर। इसी तरीके से हमें ऐड करना है शिमला मिर्च, प्याज, पनीर। इसी सीक्वेंस में आप जमाते जाइए और कॉर्नर कॉर्नर पे आलू लगा लीजिए। तो बहुत टाइट हम अच्छे से पैक कर लेंगे ताकि ये जब रोटेट हो तो ये फिसले ना।
तो अगर आपके पास इस तरीके से मेटल वाला रॉड नहीं है तो आप इसे तवे में भी बना सकते हैं। तवे में अगर माइक्रोवेव सेफ तवा है तो माइक्रोवेव में भी बना सकते हैं और गैस पे भी बना सकते हैं। तो गैस पे भी बनाने के लिए आप तवे में इस तरीके से जमा लीजिए और उसे दोनों साइड से पका लीजिए मीडियम फ्लेम पे। और अगर आपके पास रॉड है लेकिन आपके पास माइक्रोवेव नहीं है और रॉड में ही बनाना है तो आप गैस को अच्छा तेज़ हाई फ्लेम पे कर लीजिए और हाथों से घुमा घुमा कर सेक लीजिए। बहुत आसानी से पक जाता है। ये तंदूरी आलू का है वीडियो, मैं सिर्फ दिखाने के लिए कि आप इसे गैस में कैसे बना सकते हैं तो ये मैंने ऐड किया है। तो आप इस तरीके से बना सकते हैं, लेकिन रॉड थोड़ी लंबी ही रखिएगा, नहीं तो आपका हाथ जल सकता है। फिर हम इसे रखेंगे प्री हीटेड अवन पे। मैंने रॉड और ट्रे वाला दोनों ही रखा है। उसे सात मिनट के लिए हम सेम टेम्परेचर पे सेट कर देंगे। अगर हमने ट्रे रखा है तो उसे बीच में एक बार निकाल कर हमको पलटना होगा पनीर को, लेकिन अगर आप रोटेटरी आपका वो है, रोटेसरी रॉड है, तो फिर आपको एक ही बार में पलटने की ज़रूरत नहीं है, वो सात मिनट में पक जाएगा। तो हमने क्योंकि ये ट्रे भी रखा है तो एक बार हमने इसे साढ़े तीन मिनट बाद खोल लिया है। इन सबको हमने पलट लिया फिर से और फिर से इसे रख देंगे और फिर इसे पकने देंगे। बचे हुए मिनट पकने दीजिए, बनकर तैयार हो गया। इसे गर्मा गर्म सर्व करें आप हरी चटनी के साथ, बहुत ही पसंद आएगा सभी को। हमारे कबीर को तो बहुत पसंद आता है, आप सभी को भी पसंद आएगा डेफिनेटली। ज़रूर बना के देखिए, पसंद आता है तो लाइक और शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। Thank you.